हेलो एवरीवन, क्या हालचाल? I hope आप सब अच्छे होंगे। मैं भी एकदम अच्छा हूँ। We all know FR is a huge subject और इसमें पूरे पूरे सब्जेक्ट को कवर करने में ही बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है और आमतौर पर ऐसा होता है कि पूरा सब्जेक्ट कवर नहीं हो पाता या फिर सारे के सारे indas कवर करने जाएं तो सारे के सारे क्वेश्चंस नहीं हो पाते। अब ऐसा क्या किया जाए जिससे कम से कम समय में सारी चीज़ें कवर हो जाएं और मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट भी हो जाए। अब मैं ये मान के चल रहा हूं कि आपका, क्योंकि fr का जो पहला पहला पेपर है, पहले पेपर से पहले आप कम से कम पाँच दिन fr के पेपर को अलॉट करेंगे। अगर आप मेरी बात माने तो आपको पाँच दिन अलॉट करने चाहिए। पाँच दिन अलॉट करने से आप एटलीस्ट पहला पेपर के लिए बहुत अच्छे से कॉन्फिडेंट हो जाते हो। सो, अब ये पाँच दिन में आपको क्या करना है, आपकी जो भी शेड्यूल होगा, आपने जो भी अपना प्लान क्रिएट करके रखा होगा, आप वो फॉलो करिएगा। अगर आपने कोई प्लान फॉलो प्लान अगर आपने नहीं बनाया है तो कोई दिक्कत नहीं, मेरा एक वीडियो इस पर ज़रूर आएगा बहुत ही जल्द। अब अगर आपने अपना प्लान ऑलरेडी क्रिएट करके रखा है तो बस मैं छोटी सी हेल्प लेके इस वीडियो के माध्यम से आया हूं और वो हेल्प है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। और इस बार मैंने बहुत ही कम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ले आ, मैं आपके सामने लेके आया हूं। आप यूं कह सकते हो कि ये मास्टर लेवल क्वेश्चंस हैं और ये मास्टर लेवल क्वेश्चंस मैंने हर indas में से नहीं निकाले हैं। जो बड़े बड़े indas हैं जैसे 103 बिजनेस कॉम्बिनेशन, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट, 115, 116 leases और इसके अलावा भी आपके सामने ये दिख जाएंगे, जैसे ट्रिपल वन हो गया, ट्वेल्व हो गया, ट्वेंटी थ्री हो गया, उसके बाद ट्वेंटी एट हो गया, उसके बाद दूसरे स्टैंडर्ड्स जैसे कि वन जीरो टू हो गया, thirty three, twenty one, thirty six, nineteen और ऐसे स्टैंडर्ड्स में से मैंने कुछ मास्टर लेवल क्वेश्चंस निकाले हैं। अब मैं आपको ये नहीं कह रहा हूं कि ये जो मास्टर लेवल क्वेश्चंस हैं पेपर इसी में से बनेगा, पर मैं आपको ये जरूर कहना चाहता हूं कि मिनिमम ये जो क्वेश्चंस हैं ये क्वेश्चंस कवर करने से आपके वो पर्टिकुलर चैप्टर में कॉन्फिडेंस बन जाएगा, या फिर आप इतना तो आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ यार मेरे पूरे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो गए। सो, मैंने ऐसे चुनिंदा क्वेश्चंस चूज किए हैं स्पेशली फॉर नवंबर 23 अटेम्प्ट। अब ये क्वेश्चंस आपको मैं ध्यान से दिखा देता हूं। जैसे 103 बिजनेस कॉम्बिनेशन है, उसमें लगभग लगभग 10 क्वेश्चंस हैं। ट्रिपल वन में सिर्फ एक क्वेश्चन है। इसका मतलब ये नहीं कि ट्रिपल वन में बस आपको एक ही क्वेश्चन करके जाना है। देखिए इजी इजी क्वेश्चंस हम सबको आते हैं, जब हम अपना पूरा पूरा टॉपिक रिवाइज करेंगे तो हमें इजी इजी सारी चीज़ें आ जाएंगी। बट मेरा बस ये मानना है कि मैं आपको ऐसे कुछ क्वेश्चंस बता दूं जो आपको करके ही जाना है और जो छोड़ के बिल्कुल नहीं जाना है। सो, ये कौन सी लिस्ट है? ये ऐसी लिस्ट है which is a must do questions list. तो ये क्वेश्चंस आप बिल्कुल भी छोड़ के मत जाना। अगर इनमें से कुछ क्वेश्चंस आपने अभी तक नहीं किए हैं तो प्लीज कर लीजिएगा। अब ये क्वेश्चंस का सोर्स क्या है? जिनके जिनके पास आ, मेरा fr का क्वेश्चन बैंक कंपाइलर है वर्जन फोर या फिर वर्जन फाइव, उनको ये सारे क्वेश्चन नंबरिंग उसी तरीके से उनको मिल जाएंगे।
तो अगर आपने मेरा क्वेश्चन बैंक परचेज किया है, आप मेरे ही स्टूडेंट हैं या फिर आपने अलग से मेरा क्वेश्चन बैंक परचेज किया है, तो ये क्वेश्चन नंबर आप उस क्वेश्चन बैंक में से देख सकते हैं, क्वेश्चन बैंक वर्जन 4 या वर्जन 5, ठीक है ना। ये सारी नंबरिंग आप देख सकते हैं। अब मैं जानता हूं यहां पर बच्चे बोलेंगे सर फिर मतलब क्या है, फिर मतलब आप ये, ये वीडियो आप उन बच्चों के लिए बना रहे हो जो आपसे कोर्स खरीद रहे हैं, फिर हमारा क्या मतलब, ठीक है ना सर, बाकी बैठे हम उनके पास चले जाएंगे। देखो बेटा ऐसा नहीं है, मैं आपके लिए भी प्रॉपर यही क्वेश्चन का सोर्स लेके आया हूं और ध्यान से सुनिए। मुझे पता है कि अगर आपके पास मेरा मटेरियल नहीं है और आपको ये क्वेश्चंस ट्राई करने हैं, मस्ट do questions एक बार एटलीस्ट रेफर करने हैं, तो डेफिनेटली मुझे आपको कुछ ना कुछ तो सोर्स देना पड़ेगा। सो जिन बच्चों के पास हमारा क्वेश्चन बैंक नहीं है या फिर जिन बच्चों के पास हमारा क्वेश्चन बैंक वर्जन 1 2 3 ऐसा कोई बहुत पुराना वर्जन है, तो डोंट वरी, उनके लिए मैंने पूरी की पूरी लिस्ट इन्हीं क्वेश्चंस की, इन्हीं क्वेश्चंस की पूरी की पूरी लिस्ट आपके लिए तैयार कर दी है। कुल मिला के लगभग लगभग आप ये बत, अ, म, समझ लो कि लगभग 66 क्वेश्चंस हैं, ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं है और सिलेक्टेड टॉपिक्स में से मैंने आपको ये क्वेश्चंस दिए हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं, अगेन मैं आपको बोल दूं कि इसमें से पेपर बनेगा, पर मैं आपको ये ज़रूर कहना चाहता हूं कि ये सारे क्वेश्चंस देखना आपके लिए एग्जाम से पहले मैंडेटरी है। तो ये क्वेश्चंस आप ज़रूर देख के जाइएगा। 66 क्वेश्चंस हैं, हर टॉपिक का पेज नंबर भी मैंने दे दिया है, कितने क्वेश्चंस कितने टॉपिक में से लिए गए हैं वो भी मैंने दे दिया है। अगर आप देखोगे तो बिजनेस कॉम्बिनेशन में से 10 क्वेश्चंस और फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में से 18 क्वेश्चंस, बाकी आपको कहीं 3, कहीं 2, कहीं 4, कहीं 5, कहीं एक ऐसे क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। आप आराम से ये क्वेश्चंस देख सकते हो, ठीक है, और इनके साथ आपको इनके सॉल्यूशंस भी मिलेंगे। तो ये पीडीएफ फाइल आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे मिल जाएगी, और अगर आपको डिस्क्रिप्शन में नहीं भी मिलती है तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे जाके ये पर्टिकुलर फाइल को सर्च कर सकते हो, उसके पिन कमेंट में आपको मिल जाएगा, क्योंकि टेलीग्राम में भी मैंने इसको डाल दिया है। और टेलीग्राम का लिंक अगर आपको नहीं है, आपने टेलीग्राम ज्वाइन, ज्वाइन नहीं किया है तो कोई बात नहीं, आपको मैं टेलीग्राम का भी लिंक दे रहा हूं, आप वो ज्वाइन कर लीजिएगा और उसमें आपको ये मिल जाएगा। बस, तो ये इसका मतलब ये हुआ कि अब जो मैंने 66 क्वेश्चंस निकाले हैं वो दोनों प्रकार के बच्चों के लिए हैं। अब आपके पास मेरा क्वेश्चन बैंक है या फिर नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, आप सिर्फ ये पूरी की पूरी लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस जरूर देख के जाना। अपने हिसाब से जो भी आपने अपना शेड्यूल बनाया है आप उसको बिल्कुल भी डिस्टर्ब मत करिए, आप उसको फॉलो करिए। आपने कितने कितने क्वेश्चन सोचे हैं करके जाने को, आप उनको फॉलो करिए, पर एटलीस्ट ये 66 क्वेश्चंस आप जरूर देख के जाइएगा। इससे आपको बहुत हेल्प होगी और आपके कॉन्सेप्ट्स बहुत स्ट्रांग हो जाएंगे, जिससे एग्जाम में आपको मेरा यकीन है कि कम से कम 20 से 25 मार्क्स का बहुत अच्छा हेल्प हो जाएगा, ठीक है। और इसके अलावा अगर आपको मेरे रिवीजन वीडियोस देखने हैं और वो भी बहुत ही रीसेंट रिवीजन वीडियोस देखने हैं, तो आपको डिस्क्रिप्शन में पूरा कंप्लीट प्लेलिस्ट मिल जाएगा। एक सिंगल प्लेलिस्ट के अंदर सारे के सारे नवंबर 23 के लिए रेलेवेंट वीडियोस आपको, रिवीजन वीडियोस आपको मिल जाएंगे। स्टिल मैं आपको एक चीज़ बोलना चाहूँगा कि आखिरी के पेपर लास्ट डेज में, जैसे एफआर का पहला पेपर है तो एफआर में आप चार पाँच दिन दोगे तो उन दिनों में आपको एफआर का चार्ट बुक बहुत हेल्प करता है। तो अगर आप ये वीडियो सफिशिएंट टाइम पहले देख रहे हो तो आप चार्ट बुक भी परचेज कर सकते हो अगर मेरा चार्ट बुक आपके पास नहीं है, क्योंकि जितने भी छोटे छोटे मिसलेनियस टॉपिक्स हैं उनको करने के लिए टाइम अगर आपके पास नहीं है तो आप मेरे चार्ट बुक में से कवर कर सकते हो। और चार्ट बुक में सारे के सारे टॉपिक कवर हैं, चाहे बड़े बड़े टॉपिक जैसे फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट, बिजनेस कॉम्बिनेशन 115 हो और चाहे छोटे छोटे टॉपिक्स ही क्यों ना हो। तो चार्ट बुक अगर आपके पास नहीं है तो आप जरूर वो परचेज करिएगा। चार्ट बुक का वर्जन थ्री आप जरूर वो परचेज करिएगा। समय रहते हुए अगर आप परचेज कर सकते हो तो आपको जल्दी से जल्दी डिलीवरी करवाई जाएगी। उसका भी परचेज लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So guys, all the very best for the exams. और भी कुछ इंपॉर्टेंट वीडियोस मैं जरूर लेके आने वाला हूं, तो इस चैनल पे बने रहिएगा। Thanks a lot guys and I hope कि आपके एग्जाम्स इस बार बहुत अच्छे जाएंगे एंड आप इस बार बहुत अच्छे मार्क्स से पास हो जाओगे। All the very best.